और सीएम योगी पर अखिलेश के घर वापसी के तंज पर केंद्रीय राज्य मंत्री बीएल वर्मा ने क्या कुछ कहा, बातचीत की हमारे संवाददाता ने।
यूपी चुनाव को लेकर बीजेपी ने पहली लिस्ट जारी कर दी है, जिसमें हर वर्ग का ध्यान रखा गया है। बातचीत करने के लिए हमारे साथ केंद्रीय राज्य मंत्री बीएल वर्मा जी है। सर, पहली लिस्ट लिस्ट जारी हो गई है, आपने हर वर्ग का ध्यान रखा, लेकिन दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी और आरएलडी गठबंधन ने जो लिस्ट जारी की है उसमें पश्चिमी उत्तर प्रदेश में ज्यादातर मुस्लिम चेहरों को उतारा गया है।
देखिए, समाजवादी पार्टी की कोई नई बात नहीं है, ये मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति पहले भी करते रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी तो सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास और सबका विश्वास उस पर हम करते हैं। और हमने सबको न्याय, सबको सम्मान, लेकिन तुष्टिकरण किसी का नहीं। हमने सभी वर्गों के लिए सम्मान दिया है और 107 लोगों की जो सूची जारी की है वो सभी जिताऊ प्रत्याशी हैं। जनता ने और भाजपा के कार्यकर्ताओं ने उनको बधाई दी है, उनको दिल से स्वीकार किया है। और हम कह सकते हैं कि जब सभी चरणों के चुनाव के प्रत्याशियों की घोषणा हो जाएगी, उसके बाद चुनाव की मुहिम जब देखेंगे तो भाजपा मीलों आगे दिखाई पड़ेगी, विपक्ष हमारे सामने कहीं दिखाई नहीं पड़ता, न दिखाई पड़ेगा।
सर, योगी जी गोरखपुर से चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन akilesh yadav कह रहे हैं कि चुनाव से पहले ही योगी जी को उनके घर भेज दिया बीजेपी ने।
ये akilesh yadav को अपने गिरेबान में झांक कर देखना चाहिए। उनकी हिम्मत अभी तक चुनाव लड़ने की और सीट डिक्लेयर करने की नहीं हो रही है। उन्हें पहले तो अपने बारे में सोचना चाहिए। योगी जी ने अपना क्षेत्र चुना है, योगी जी की जनता जहाँ ने, जिस जनता ने कई बार सांसद बनाने का काम किया है, ये मैं माननीय योगी जी के लिए धन्यवाद देना चाहता हूँ। उन्होंने उस जनता का सम्मान, जनता ने जो कहा है उसके लिए उन्होंने माना है। योगी जी तो कहीं से भी चाहते जीत जीत सकते थे, अयोध्या मथुरा कहीं चर्चा, फिर कहते साहब वो तो धार्मिक नगरी थी इसलिए वहाँ से लड़िए जीत गए। तो ये उन्होंने अगर फैसला किया है तो बहुत अच्छा किया है, और ये फैसला योगी का नहीं, ये फैसला हमारी पार्टी का होता है और पार्टी हमारी लोकतांत्रिक पार्टी है। ये समाजवादी पार्टी अन्य पार्टी केवल प्राइवेट लिमिटेड कंपनियों की तरह से चलती हैं, ये भाजपा नहीं है। अगर लोकतांत्रिक कोई पार्टी है तो भाजपा ही पार्टी है। और जो 107 प्रत्याशियों का फैसला हुआ है, मुझे लगता है कि लोकतांत्रिक तरीके से और बहुत विचार करके, मंथन करके संगठन ने किया है और सभी प्रत्याशी हमारे जिताऊ प्रत्याशी हैं।
सर, वोटिंग से पहले जिस तरह से बीजेपी में जो भगदड़ मची है, स्वामी प्रसाद मौर्य हो, दारा सिंह हो या फिर तमाम जो विधायक हैं, उन्होंने पार्टी को छोड़ा, क्या इसका जो चुनाव आने वाले हैं उस पर कितना इफेक्ट पड़ेगा?
देखिए, आप जिसको भगदड़ कह रहे हैं, मैं इसको भगदड़ नहीं मानता। जिन लोगों ने सरकार में रहते हुए अच्छे काम नहीं किए या जिनको डर था कि हमारी रिपोर्ट इस प्रकार की जा रही है, हम जीतेंगे नहीं और भाजपा हो सकता है कि हमें टिकट न दे, उस डर से ही भाजे हैं ये। इसको मैं स्वार्थ कह सकता हूँ, लेकिन इस प्रकार के लोगों से कहीं भी स्थायित्व किसी को मिलने वाला नहीं है। और ये भाजपा के कोई कैडर बेस लोग नहीं थे, आपने कहा देखा होगा, ये कहीं से आए थे, कहीं चले गए, आगे फिर कहीं चले जाएंगे, इनका कोई स्थायित्व नहीं है। तब मैं कहना चाहता हूँ। और फिर जब हमारे पास ही विधायक हैं, भाई सवा तीन सौ विधायक, तीन सौ सुपर विधायक, तो जिसकी जेब में कुछ होगा तो वही करेगा। अब कहें साहब कांग्रेस से चले तो क्या है इनके पास में? भाई कांग्रेस हुआ, बसपा हुआ, सपा हुआ, इन पे है क्या? तो इसलिए इस प्रकार की चीज़ों को नहीं देखा जाना चाहिए। लेकिन हम कह सकते हैं कि आने वाले समय में जब चुनाव के परिणाम सामने आएंगे तो हम 2017 को फिर से रिपीट करेंगे और 2017 की तरह से प्रचंड बहुमत की सरकार बनाने वाले हैं।
सर, आखिरी सवाल होगा, क्योंकि आज उनके परिवार में ही सेंध लग रही है, अपर्णा यादव बीजेपी ज्वाइन करने जा रही हैं, कैसे देखते हैं?
देखिए, मैनपुरी, इटावा, फिरोजाबाद, इनका कभी गढ़ कहा जाता था। ब्रज क्षेत्र का मैं अध्यक्ष था तो इनके गढ़ में हमने पैंसठ में से सत्तावन सीटें जीतने का काम 2017 में किया था। और फिरोजाबाद से जो इनके समधी होते हैं हरिओम यादव जी, उनको भाजपा ने ज्वाइन कराया है, भाजपा में आए हैं। इसलिए सपा तो छोड़िए, पहले अपने परिवार को बचाएं, अपने परिवार को देखें, उसके बाद भाजपा की बात करें। लेकिन भाजपा एक समुद्र है, भाजपा इतना बड़ा दल है, भाजपा सभी वर्गों का दल है, कोई इनकी तरह से प्राइवेट लिमिटेड पार्टी नहीं है। इनकी पार्टी का नाम तो है समाजवादी, लेकिन पार्टी पूरी रह गई है परिवारवादी। तो ये परिवारवादी पार्टी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की तरह से काम करती है। तो मैं कह सकता हूँ ये लोकतांत्रिक तरीके से ना तो फैसला ले सकते। इनका जो मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति का रहा है वो अब भी है, और जिस तरह से गुंडई इनके शासन में हुई है, जिस तरह के अपराध इनके शासन में हुए हैं, जिस तरह की माफियागिरी इनके शासन में हुई है, जिस तरह से ज़मीनों पर कब्जे, मकानों पर कब्जे हुए हैं, ये जनता प्रदेश की भूली नहीं है। और मैं कह सकता हूं कि जिस तरह से इन्होंने ये कृत्य किए हैं तो गुंडागर्दी करने वाली पार्टी, माफियागिरी करने वाली पार्टी कौन सी है? जनता से कहीं पूछोगे सवाल तो सीधा सा जवाब देगी, उस पार्टी का नाम है समाजवादी। तो इसलिए हमें किसी प्रकार की कोई ना चिंता है, ना हमें कोई चुनौती है। हम 2017 को फिर से रिपीट करने वाले हैं।
तो बिल्कुल बीएल वर्मा जी ने साफ तौर पर कहा कि फिर से बीजेपी की सरकार बनने जा रही है और जाहिर तौर पर जिस तरीके से जो हर दल बदल की राजनीति फिलहाल यूपी में चल रही है, उसका जो असर है वो फिलहाल यूपी के अंदर देखने को नहीं मिलेगा, ऐसा खुद कहना है बीएल वर्मा जी का, क्योंकि उन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी जो है वो परिवारवादी वाली जो पार्टी है वो बनकर रह गई है। कैमरा पर्सन नरेश के साथ नमित त्यागी।